ऑस्ट्रेलिया के डिफेंस चीफ ने जिस भाषा का इस्तेमाल किया, उससे इस बात में कम ही संदेह रह जाता है कि अफ़गानिस्तान में किस कदर कथित तौर पर सैन्य नियमों का घोर उल्लंघन हुआ। उन्होंने इसे जहरीला, हिला देने वाला और शर्मनाक करार दिया। साथ ही ऐसी घटनाओं में लिप्त होने के बावजूद सजा से बच निकलने का ये कल्चर भी लोगों को हैरान कर रहा है।
These findings are
इस जांच में आरोप लगाया गया है कि सैन्य नियमों और नीतिगत मूल्यों की धज्जियां उड़ाई गई हैं। नागरिकों और कैदियों की ऐसी हत्याओं को कतई स्वीकार नहीं किया जा सकता और ऐसा नहीं है कि ये हत्याएं युद्ध के जोश और उन्माद में की गईं। जांच में कहा गया कि हत्याओं में लिप्त लोगों को कतई इस संदेह का लाभ नहीं दिया जा सकता कि उनके इरादे साफ नहीं थे या उन्हें मालूम नहीं था कि वो क्या कर रहे हैं।
described as being in the heat of battle.
जनरल कैम्पबेल के भाषण में एक आरोप का जिक्र किया गया, जिसमें जूनियर सैनिकों को खून देखने का अभ्यस्त बनाने के लिए निहत्थे नागरिकों को गोली से उड़ा देने का हुक्म दिया गया। आरोप ये भी है कि हत्याओं को अंजाम देने के बाद पीड़ितों के पास रेडियो और हथियार इस तरह से छोड़े गए ताकि साबित किया जा सके कि वो हथियारबंद दुश्मन थे। उन्होंने अफगान लोगों से कहा
To the people of
मैं ऑस्ट्रेलिया की सेना की ओर से अफगानिस्तान के लोगों से अपने सैनिकों की हर गलत हरकत के लिए बिना शर्त माफी मांगता हूं। उन्होंने तो हमसे मदद मांगी थी और बदले में उन्हें और उनके परिवारों को इस गंभीर पीड़ा से गुजरना पड़ा।
by Australian soldiers.
कि ऑस्ट्रेलिया की सेना के बारे में 2016 की इस खुफिया रिपोर्ट में सैनिकों पर गंभीर युद्ध अपराध के आरोप लगाए गए हैं, जिसके बाद सेना के खिलाफ इन अपराधों की आधिकारिक जांच का ऐलान किया गया। साथ ही ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने कहा कि सेना इससे निपटने के लिए हर मुमकिन कदम उठा रही है।
I think there's certainly
जो भी हुआ उससे निश्चित तौर पर ऑस्ट्रेलियाई सेना की छवि को धक्का पहुंचा है, लेकिन मुझे लगता है कि इस दिशा में जिस तेजी से कदम उठाए गए हैं और जनरल कैम्पबेल की अगुवाई में जो सुधार का काम चल रहा है, उससे काफी मदद मिलेगी और इससे हमें आगे बढ़ने में सहयोग मिलेगा।
rectify and address.
रिपोर्ट में जो आरोप लगाए गए हैं, उनकी जांच के लिए एक जांचकर्ता को नियुक्त किया जाएगा और सबूत इकट्ठे किए जाएंगे। फिर उन्हें सरकारी वकील को सौंपा जाएगा। इस प्रक्रिया में सालों लग सकते हैं, लेकिन काफी संशोधनों के बाद रिपोर्ट का ये हिस्सा जारी किया गया है। इसमें किसी खास घटना या व्यक्ति का नाम भी शामिल नहीं है, लेकिन जो भी जानकारी इसमें है वो ऑस्ट्रेलियाई सेना, सरकार और आम लोगों की नींद उड़ाने के लिए काफी है।